तो बच्चों आज हम लोग बिल्कुल सुरू से पढ़ने वाले हैं एक्टम पहला चैप्टर से पढ़ेंगे पहला अध्या से आज आपका कक्छा 9 की गडित का एक नया बैद सुरू हो रहा है आप सबको पता है तो आज हम लोग पढ़ेंगे नंबर सिस्टम मतलब आप जान है ना सबके पास पहले सेर करके आओ सभी अपने जितने भी वाट्सप ग्रूप हैं जितने भी आपके यार दोस्त हैं प्रेंड फ्रेंडी हैं सखी सहलिया सबको सेर कर दो पहले आज हम पढ़ेंगे बिलकुल सुरू से नंबर सिस्टम यानी संख्या पद्धती यूपी बोर्ड सीवेसी बोर्ड जारखन बोर्ड बिहार बोर्ड या फिर एंपी बोर्ड राजस्थान बोर्ड किसी भी बोर्ड के बच्चे हैं जो NCRT पैटर्न होता है वो सब में वही ह होता है किसी में अलग नहीं होता है तो यह मत सोचना कि हमारा तो अलग बोर्ड है हमारा तो कुछ और होगा है आप सभी बच्चे यह बताओ तम लोग के किताब में पहला चैप्टर नंबर सिस्टम या संख्या पद्धती है या नहीं बोलो अगर है तो बोलो हां, बोलो हां, बोलो है, तो बच्चा हो कोई भी बोर्ड है आपका नंबर सिस्टम आपको पढ़ना है, संख्या पद्दती आपको पढ़ना है Žे संक्या पद्धति में आपको नेचुरल नंबर का यह एक प्रकृतिक संख्या और वह कौन सा होता है इंटीजर आ इवन नंबर नंबर यह सम पूड़ां यह सारी संख्या यह हमें पढ़ना आप प्रकृतिक संख्या है तो सब में वही है किसी में ऐसा नहीं है कि कुछ दूसरा हो सभी में वही है तो आज हम देखेंगे पहली क्लास आपके प्रकार सी इंट्रोडक्शन है कि अगे समझो इदर साइड में भाई ध्यान से यहां दिख रहा है न आज आपका यह सेशन का लाइफ फ़स्ट है दोजार इकीज़ बाइस का नंबर फिश्टम के अब हिंदी में भी लिख लो कि संख्या पद्धति आप अध्या पद्धति अध्यां दो इदर साइड में अ मज्टों संख्या पद्धति आप जानते हो क्या होता है कि सभी जानते हो संख्या के पीछे तो पढ़ाने की कोई जरूरत नहीं है उसके आगे ही पढ़ाना जो आपकी किताब में तो यह आपका इंट्रोडाक्शन वाला पार्ट धीक है परिशे में हम पढ़ेंगे بच्चों चैप्टर का क्या ना मैं मालूम है नंबर सिस्टम तो हम इन से आज आपका परिशे करवाएंगे कि आखिर यह संक्या पद्दती क्या है यह अख़ी Door में। में चल्णे से सभी वाट्सअप गुरूप में सेयर करके आओ साधू एक्सप्रेस साधू एक्सप्रेस सोनु आफीसियल है बच्चा ठीक है जिवरात्री इनका नाम है स्वरी माफी चाहते हैं जिवरती साम नाम है इनका बहुत अजीब डाइब का वह चोटा चोटा दिख रहा है रोहित देशी म्यूजिक पीके प्रियंका सिंग अमित साहू कुछ लोग सुच रहे होंगे नाम ही नहीं पढ़ पार है अजीब टाइब का नाम है देखो इदर तो इंट्रोडक्शन में क्या-क्या पढ़ेंगे यहां पर समझो बच्चों आज हम इसमें पढ़ेंगे सबसे पहले नेचुरल नमबर क्योंकि हम नमबर के बारे में डिस्कस करेंगे नेचुरल नमबर आप लोग जानते होंगे नमबर जिसे प्राकृतिक संख्या बोलते हैं क्या बोलते हैं प्राकृतिक संख्या आप सभी इसके बारे में जानते हो कि नेचुरल नमबर क्या होता है बताओ जल्दी बताओ सभी बच्चे क्या आप जानते हो प्रकृतिक संख्या क्या है जानते हो कि नहीं वाटीज नेचुरल नमबर इसके बारे में हम डिसकस करेंगे सभी बच्चे पहले सेयर करके आओ हंड्रेड बच्चे होने चाहिए फिर हम इस्टार्ट करें ने तो मजा नहीं आएगी मैंने आपसे कई दिन पहले प्रॉमिस किया था पांच दिन पहले एक जुलाई को सुरू से पढ़ाएंगे लेकिन बच्चे आप लोग हंड्रेड पार करोगे हंड्रेड के नीचे रहें तो कलाफ नाइन्थ का गुरूब बनाके सेयर कर दो ना कि जलो कि प्रियांसु पंडे मोनू थीक है बच्चा देखो बहुत गर्मी है यहां सब गड़वड है पंका बहुत धीमें चल रहा है बॉल्टेज लो है जो दिक्कत है कि बरसा सिंग बहुत अच्छे बेरी गुड बहुत अच्छे बच्चों बहुत अच्छे बस थोड़ा सा ही हम लोग दूर है टार्गेट से विल्कुल थोड़ा सा दूर है 65 पलस हो चुके हैं मात्र 25 बच्चे और बच्चे हैं 100 पार कर दो फटा फट सुरू किया जाए जल्दी करो पस हमें 2 मिणट और बेट करना है सभी बच्चे जल्दी से सेर कर दो बच्चों 100 पार कर दो बस पटाफट देखो समझो आज पहली कलास है कल से सभी जान जाए ना नेचुरल नंबर सबसे पहले पढ़ोगे नेचुरल नंबर को प्रकृतिक संख्या बोलते हैं तो बच्चों प्रकृतिक संख्या के बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे मालूम है एक एक लाइटल डाल दो फोल नंबर के बाद पढ़ोगे फोल नंबर इसे क्या बोलते हैं फोल मतलब होता जानते हो पूर्ड संख्या आप लोग इसके बारे में जानते हो तो बताओ पूर्ड संख्या क्या होती है उसके बाद इंटीजर इंटीजर यानि पूर्डांक यह सब क् क्या आप जानते हो इनके बारे में कमेंट करके बताओ बच्चा चलो जानते हो इनके सब के बारे में की नहीं जानते हो क्लास शुरू किया जाए न क्या चाहते हो भाई सेर करके आजब आब जल्दी से पहली कलास है अगर बच्चे 100 भी नहीं रहेंगे तो फिर हम कैसे गंटा देड़ गंटा दो गंटा बताओ थिर वहीं 15 मिनट पढ़ाएंगे अब 25 बच्चे रहेंगे 35 बच्चे हो गया अगर आप चाहते हो कि एक एक देड़ गंटे कलास चले तो कम से कम सो सो दो सो बच्चे तो लाओ ना आपको कहीं पकड़ किसी का गुड़ती पकड़ के गिर रहा के नहीं लाना है उसको भेज दो नाइंत में पढ़ता होगा कैदो बच्चा अगर तुम्हें अपना फ्यूचर चाहिए भवी से में कुछ बनना है नोकरी छोकरी हांसिल करना है तो आओ पढ़ो चलो चलें पूड़ांग मतलब इंटीजर इंटीजर क्या होता है अब के बारे में डिसकस करेंगे तो सुरू किया जाए भाई फटा-फट तेयर करके आओ दब तक हम खड़े हैं चलो कि जब तक हंड्रेट पार नहीं करोगे हम पढ़ाएं गई नहीं चलो हरी का बच्चा सेयर करेगा और लाइक भी करेगा चलो फटा-फट सभी लाइक करो और सेयर करो तुरंट आज पहली कलास है न अभी बच्चे लाइक करें जितने जुड़े हैं और इससे सेयर कर दो फ क्यों टाइम बेश्ट कर रहा बाबू किसके इंतजार में हो कि अपने वाटसप ग्रूप में आपके जो नाइन्थ के बच्चे हैं कोई भी हो नंबर सिस्टम संख्या पद्धती सबके लिए इंपॉर्टेंट है आज का इंट्रोडक्शन पार्ट किसी भी कलास का बच्च यह है जैसे तुम लोग आलू खाये हो आलू का समोसा भी बनता है इसका बहुत कुछ बनता है इसका कंपटीशन में जाता यह अगर्डेमिक में भी जाता है तो यह बहुत अच्छे टार्गेट में केवल सतरह कम है कि ओनली सतरह कम है एलेफ ठीक है बच्चा सौरव रंजु विसाल कि एलेफ लैला वाइटी इनका नाम है अधित्य दुवन्सी कि थोड़ा सा कम है बस ओनली थार्टीन कम है यार तुम लोग जो चाहोगे ना सब कुछ कर सकते हो युवा प्यूड़ी हो हां दम है अम्मे मै मैं तो हंड्रेड का थाउजंड भी जोड़ सकते हो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है टाइम बेस्ट ना करो फटा पर सभी सेयर कर दो जल्दी से हम सुरू करें क्योंकि बच्छे मैंने टार्गेट रखा है उनली हंड्रेड चलो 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 आपके घर और में मोबाइल है दो चार तो उसमें भी चला दो मुझे हंड्रेड दिखना चाहिए बस तीन मोबाइल है उसमें भी चला दो और आपकी वाली जो है ना मतलब समझ रहे हो और आपके वाले जो है कि उन्हें सबको भी ले आओ सबको ले आओ चलो कच्छा दस का चलेगा बच्छा 15 जुलाई से हमारी कोशी से देखो उसके पहले भी चल सकता है कच्छा दस का लाइप 15 जुलाई से या उसके पहले भी चलवा सकते है ऐख सुब 8 बजे चलेगा दस वालों का लेकिन बहुत अच्छे बस only 10 बच्छे कम है ठीक है बहुत यह आएंगे सब बाभू सोना कर रहे हैं बाभू सोना को लेके आजाना यार पूरा हो गये बसकेवल 5 बचें ओनली 5 बचें केवल 5 पर पड़ लो धाब की एकदम सेर कर दो जबर जस्ती बेज दो इनको नहीं पड़ना उनको भी बेज दो कहें दो आजाओ तुम सब आजाओ चलो चलो एसी म्यूजिक क्रिस सिंग अमित साहू सुनीता पंडे सुनीता जी यह सब बोर्ड के लिए है एंसी यारेटी पढ़ा रहे है यूपी बोर्ड सीबेसी बोर्ड बिहार बोर्ड वाई एक बात बताओ किताब कर नंबर सिस्टम है कहीं की नहीं सब की किताब में है कहीं से भी ओ तुम दिल्ली से महराश्ट से यूपी से जहरकर्ण तमिलनाद पर सिंबंगल ओडिशा कर्नाटका जमुकसमीर हर जगा से है चलो फिर पूरा हो गए हो गए पूरा चलो फिर स्रीगड़े साय नमा चुरू करते हैं नमस्कार साथियों मैं राजकुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PBR स्टडी में तेरे गिरने में हार नहीं तु इनसान है अवतार नहीं फिर उठ और फिर भाग क्योंकि जीत संचिपत है इसका कोई सार नहीं वहुस्स दिकांस बच्चे कक्षानों के हमँरे पास ऐसे भी जुड़े होते हैं जो फैल हो गए है जिनका कंपांटमेंट हो गया होता या होता है मतलब कुछ सबसे पहले पाठ का परिचे करना है यह अच्छा नौकी गड़ित है सभी बोर्ड के छात्रों के लिए है यूपी बोर्ड सीबेसी बोर्ड सबके लिए है पिहार बोर्ड जारखन केरल करनाटक कोई भी बोर्ड है अपनी किताब मिला लो नंबर सिस्टम या संख्या पद्धती सब में दिया है हम हिंदी और इंगलिस दोनों लांगोज में बताएंगे इसलिए जो पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन का मतलब होता हिंदी में परिचे करवाना कैसे कोई आया है तो पहले अपना इंट्रोडक्शन दो नोकरी के लिए कि मेरा तो शोण है मैं महाराष्रा से हूं महाराष्रा मेरा कौन पर गुन तुम पांच मिनट के लिए निकल लो यहां से ठीक है फांच मिनट के लिए निकल लो तुम बहुत डंडा कर दी एक दम वही कमेंट पेस्ट किये जा रहा पता नहीं कहां से पैदा हो गया यह आप लोग यह बताओ मुझे नंबर सिस्टम में बच्चों सबसे पहले बात करें अगर हम तो यह नेचुरल नंबर क्या है जानते हो नेचुरल नंबर क्या है नेचुरल नंबर का मतलब जानते हो बच्चा नेचुरल नंबर को बोलते हैं क्या बोलते हैं देखो मैंने लगा दिया अब तुम पंद्रा सिकेंड के पहले दूसरा कमेंट पेस्ट ने कर तो नेचूल होती हैं मतलब प्रकृतिक होती है परकार्थे नेचूरल ही वहती है जिने किसीञे ना बनाया है अगर रहाम मैत की महासा में बात करें और सार्ट कर्ट में बात करें तो ऐसे समझ लो अदीज नंबरी starts from one to infinity लिख लो दीज नंबरirsiniz प्रकृतिक संख्या एक से ले करके अनंततक होती है मतलब आप समझ गया है प्रकृतिक संख्या क्या है एक से ले करके अनंततक अनंत का मतलब जिसका कोई अंत ना हो मतलब कभी खतम ही ना हो जितना तक तुम गिंती जानते हो तुम्हारे पापा जितने तक गिंती जानते हैं तुम्हारी दादा जितने तक गद्द सांख्या उसकी और आगे मतलब नेचूरल नमबर वह होती है जो एक से सुरू होती है लेकिन खतम नहीं होती है समझ गए ना बच्चा to Rock latest जा ठीक है बहुत अच्छे बहुत अच्छे कापी पेस्ट नहीं होगा बच्चे तुम नया नया कमेंट करोगे 15 सिकेंड बाद दुबार आएगा चलो जैनी से आदो ठीक है बच्चे बेरी गुड लैला बेटा पढ़ लो 5 मिनट बाद तुम कमेंट कर पाओगे लेटर लैला प अच्छे से पढ़ो यह नहीं कि यह तो हमारी किताब मेंने मिल रहा है 1.1 में पहला कुछ और दिया है यह तो कुछ और पढ़ा रहे हैं यह परीचे कर वारे तुम्हारा जैसे ऐसे मानलों कि तुम्हारी साधी हो रही है अब जिस घर में जिस लड़का या जिस लड़की स तब मिलेगा ना तो बस वैसे क्या करना है पहले तुमको इकसर साही जी नहीं मिल जाएगा पहले तुमको उसका परिचे करवाना है उसके बारे में अध्यान करना है ताब 1.1 का कोईशन करेंगे ना समझ रहे हो कि नहीं हां देखो इधर पूर्ड संख्या क्या होती है जैसे पूर्ड संख्या के बारे में बात करें तो जीरो से ले करके अनंत तक कहां तक अनंत तक जीरो से ले करके अनंत तक की संख्या क्या होती है यह पूर्ड संख्या होती है इसमें कुछ पढ़ना है नहीं कुछ भी नहीं पढ़ना है लेकिन तुमसे कहीं पूछा जा सक होता है यह बताओ कि भूल नंबर कहां से शुरू होता है जीरो से या बन से पोलो इंडियान आर्मी लबर बच्चा बताओ लकी यादो रोहिज सर्मा देखो अब 15 सिकेंड में कमेंट आरा मज़ा आ रही न क्योंकि 15 सिकेंड में तब तक 20 कमेंट और जाते हैं देते तुम ध बोलो पूल संख्या कहां से सुरू होती है अगर कोई पूछे तो बताओगे होल नंबर यानि पूल संख्या हमेशा जीरो से सुरू होती है नेचुरल नंबर कहां से सुरू होती है नेचुरल नंबर को ऐसे भी समस सकते हो आप वो संख्या है जिने हम गिन सकते हैं भौतिक दिशलडी वाले ले जाके इसको filter filter कर देतें तो पानी बना दिए नहींِ पानी कोई बना ये अगगे नहीं इनसान धर्नी पे बञ्चर्व काई सब नमय रहा है नाधियाँ अि अभी सुने हो लेकर नमबर है निने किसी ने बनाया नहीं लेकिन आप कहोंगे तो फिर का सुनने को दादा बनाया थे तुम्हारे अब आपने पढ़ा होगा जीरों की भारत में हुई थी जानते हो कि नहीं लिक्टर बिने यादो जानते हो जानते हो राहूल पांडे प्रिती सिंग जीरो नेचुरल नंबर नहीं है जीरो की खोज भारत में हुई थी जीरो एक परकार से एक बनाई हुई संख्या है समझे रहो आरेबर्ट ने खोजा था ना इसको जालो अगला क्या है इंटीजर इंटीजर मतलब पुडांक इस नंबर कैन बी एक्स्प्रेश्ट इंद फाम आफ वो तो दूसरा हो गया इसे इंग्लिज में कैसे बोलोगे भाई इंट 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 होता है तो बच्चा इसमें क्या होता ना बाबू इसमें माइनस अनन्त से क्या कहोगे यह अनन्त का चिन्न होता है अरे आठ जैसे बन गया ऐसे नहीं होता है रुको थोड़ा सा इसकी परिभासा लिख लो पूड़ांक की माइनस आनंत से प्लस आनंत तक की सभी संख्याएं क्या कहलाती है इंगलिस में लिख लो इंटीजर्स में इंकल्यूट्स नेचुरल नंबर्स एंड दियर इन्वर्स ओके लेखो रेगुलर कलास रात के नौ बज़े उस्वरी साथ बज़े होगी हर दिन याद रखना सटड़े को टेस्ट लेंगे पटक पटक के मारेंगे अगर नहीं बता पाओगे तो बलाक कर दे सब्सक्रांदारी से पढ़ना है कि दिक्षा सर्मा आरा समझ में कि अब बच्चा तुम सोलो थोड़ी दे रभी कि इसना पटेल रोहित सर्मा देखो तो यह चीज ने तुम समझ गए ना इसके बाद हम बात करते हैं इंटीजर नंबर जो इस चैप्टर का मुखे मुखिया है पर मुख्या जैसे घर में दादा होते नहीं बहुत गरी आते हैं कबेल उंडे बैटा बहुंसी पाणी ना प्याई है वो कि तो इसमें प्रछ चैप्टर का दादा है मुखिया वो है क्योंकि सारा पार्ट रेशनल नंबर पर ही है तक हो समझो अब हेडिंग डालो अब हेडिंग डालो रेस्टनल नंबर रेस्टनल नंबर सही बोल रहा हूं मैं प्रकृतिक संख्या जैसे मैं बताया कि साधी अगर करने जा रहे हो अभी तो फिला चोटे हो कभी कभी होवे करेगी तो अब बात सब आगे बढ़ गई है बरात का टाइम हो चुका है तैयार हो अब क्या पढ़ेंगे रेस्टनल नंबर लिखो इनके बारे में थोड़ा अच्छे से एक्स्प्लेन करना है रेस्टनल नंबर जहान से देखना बच्चा इनको बोलते हैं परिमिय संख्या है हिंदी इंगली दोनों में बताएंगे आगना नहीं अगर पढ़ना है सीखना ह तो नहीं शीखना है तो कोई बात ही नहीं घगवानी मालिक है तुम्हारे को अगला क्या है इस इत्वलिमे नंबर यह दोनों सीखेंगे एक साथ में ईकिकिल सात्मे इस कि रिएस्टनल नंबर होती है अभी जैसे ही exercise 1.1 शुरू होगा बेटा वैसे ही तुमसे रेफनल नंबर के question पूछे जाएंगे जैसे कक्छा नो की NCRT गडित का exercise 1.1 यानि परफना वाली एक दसमलो एक शुरू होगा वैसे रेफनल नंबर का question है तो समझो इधर समझो कि राम परताब कुमार बच्चा पढ़ लो हाँ कि देखो इधर जो फालतू कमेंट करने बाई टेकनिकल टीम आप लोग बलाक करो इन्हें पटा पड़ इन्हें बलाक करो देर ना करो हटाओ इन्हें यहां से चलो तो वो संख्या है जिने पी अपान क्यू के रूप में हम लिख सकते हैं वो रेफनल नंबर होती है अब आप कहोगे पी अपान क्यू के रूप में लिखने का मतलब क्या है देखो बच्चा जैसे मैंने लिखा 5 तो हम 5 को हाँ इसमें कंडीशन है वो कंडीशन भी आप लेकिन ऐसे लिखो मतलब जहां दॉटज नाट इक्वल जीरो ऊधी इसी पानिशन हो सकता है यह पॉसिबाल है पी जिरो हो सकता है लेकिन क्यों दौड़ नाट इक्वल जीरो आप यहाँ पर समझ गए ना कुछ अभी देरे-धीरे कुज्चिन एक्स्प्लेशन करेंगे त तो आपको सब क्लियर हो जाएगा टेंशन बिलकुल मतलो तुम लेकिन करना क्या है समझो टाइम दो रूको सब आएगा जिक्षा सर्मा जनीस यादो आरा ना बच्चा आजय कुमार तुजीर विक्टर ठीक है देखो तो वो नंबर जिसे हम पी अपान क्यों के फार्म में लिख सकें वो क्या होता है वो रिफनल नंबर होता है कुछ तो नलायक आई से पैदा हो गए हैं जो कि इनके माबाप की गलती से पैदा हो गये मुझे लग रहे अब यह आकर के उस गलती की सजा मुझे दे रहे हैं इनको मैं क्या करूं कि अहां फेंग दूई नहीं बताओ काम गलत वह करें देखो इदर यह समझ गए जैसे अगर कोई भी नंबर आप ले लो पांच कि यह रेशनल नंबर कैसे है क्योंकि इसे हम फाइप अपान वान लिख सकते हैं जो कि पांथ क्यों का फाउं कि कोई भी नंबर आप बताओ तो मैं उसके बारे में एक्स्प्पलेन करूं यहां पर समझो जैसे अगर मैंने लिखा 1.5 तो क्या यह रेशनल नंबर है या नहीं है बोलो यह यह या नो यह रेशनल नंबर है या नहीं है तो बच्Чा देखो यह रेफनल नंबर है अब लेकिन तुम्हें चोटा-चोटा जोड घटाना गुड़ा भाग आना चाहिए ऐसी बात नहीं है कि भई वह उना आए अब तुम दस हमलों से भिन में बदलना नहीं जानते हो तो फिर नहीं समझ पाऊगे कितना तो तुमको आना ही चाहिए यहां पर स पतलब यह है कि उसे हम बटे में इस तरह से दिनोट कर सकें तुम लोग फिर यह कहोगे कि गुरू जी फिर यह बताओ कौन सी ऐसी संख्या है जिसमें प्यापान की रूप में नहीं लिख सकते हैं यह भी तो कहोगे ना तुम सब को तो तुम बता दे रहो कैसे ऐसे हैं तो सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब करो सेशन को लाइक करो एक गंटे पढ़ाएंगे लेकिन पूरा टाइम पढ़ना ता अब बहुत अच्छे नितीस जीवा एक ही बार कमेंट आएगा पंदरा सिकेंड में तो नहीं आएगा हम मैंने जैसे नहीं करते दो लाख चार लाख बच्चों को ठीक है तो बच्चा यह रेफनल नंबर है क्योंकि इसे हम प्यापान क्यों के रूप में लिख सकते हैं इसे प् देखी जाओर समझो आप ओगे फिर गुरुजी रेस्नल नंबर सब जब है यह है तो यह बगलिया पड़ोसी को काय रखे हो यह क्या है इनके बारे में क्या जानते हो फिर समझो समझो जैसे अगर कोई नंबर वर्गमूल में दी गई है जाहे वो क्यूब रूट में दी गई है यह स्कॉयर रूट में दी गई है तो वो रेफनल नंबर नहीं होती है बच्चों कैसे जैसे देखो आप इधर साइड में मालो अंडरूट से बन जो सभी बताओ क्या यह रेशनल नंबर है या नहीं है बोलो ठथार सिंगानिया पढ़ ल took dopoculo को तुबह किस साम उससको टीन बजे के वीच फोन किया कुष दस से तीन उसके बाद बात नहीं होगी वोलो हाँ या ना लेकिन इसका जो वर्गमूल है अगर हम इसे इसके बराबर करें तो बोलो है ये बराबर नहीं ये डज नाट इक्वल पी अपान क्यू ये पी अपान क्यू के रूप बराबर नहीं क्यों नहीं है क्योंकि सेबन का जो वर्गमूल है एक पूर्ड संख्या नहीं है अब कोगे पूर्ड संख्या क्या है तो मरे दादा हो जब कलास शुरू करें त पताये थे ना बोल नमबर सबसे पहले अब बीच में वही सब आएगा तो तुम ऐसे मुझ ताको गए इसे इसलिए बोल रहे थे कि सुरू से पढ़ लो यह समझ गए बच्चा यह रेशनल नमबर नहीं है तो कुछ लोगों के दिमाग में एक पड़िम बैठ गया कि भाईया मिल गया मिल गया जिसमें चिन लगा होगा वर्गमूल का वो रेशनल नमबर नहीं है अरे गदों ऐसा है नहीं अभी तुम नहीं जाने जिसमें वर्गमूल का चिन लगा है वो भी रेशनल नमबर होती है कैसे देखो इधर इधर देखो इसको थोड़ा और ऊपर लिख दे तो फीज जमा करके उसमें आपको बहुत बहतर तरीके से काफी कुछ मिलता है लेकिन ये तो फ्री है हर दिन साम को साथ बजे फ्री देखो यूटुब पे सब्सक्राइब कर लो बस कुछ नहीं लगने माला है टेली गराम चैनल जरूर जोइन कर ले नहां डिस्क्रेप्शन म पूजा यादव आरा समझ में लुकिका सचिन संजली सबको आ रहे ना लेटेस्ट बच्चा पढ़लो बाबू पढ़लो राजा पढ़लो ने तिलतिया देंगे पकड़के हां पढ़लो देखो ये रेशनल नंबर है पता है क्यों है क्योंकि इसका जो वर्ग मूल है इसका जो इस्वायर रूट है वो फाइब होगा प्लस माइनस फाइब और फाइब को हम लिख सकते हैं फाइब अपान वन रेन भी कैन राइट यह क्या होगा यह पर्मिय संख्या है हां समझ गयो ना जैसे अगर कोई भी नंबर लिखा है मानलो 100 यह भी क्या है रेशनल नंबर है तो पुल मिला के यहां पर आपको मैं बहुत ज्यादा इक्स्प्लेंड नहीं करूंगा क्योंकि कच्छा 9 में हो अभी 10 में जाओगे फि इसके दिन में पढ़ा देंगे हजम नहीं होगा जैसे मानलो पढ़ो इसमें साधी पढ़ी है तो का यह सुने वना ना आपको चपक के खाना मर जाना परवाह नहीं तो पुम्हें हें तो मतलब यह कि ज्यादा नहीं पढ़ाएंगे कि तुम साब भूल जाओ पस जितना जो भी डीटील है पढ़ लोगे समझ गए ना चलो देखो समझो लोनम लोनम रायारा समझ में पंडे लो देखो समझ गए बच्चों को मिला कि यह जानलो कि जिस संख्या का वर्गमूल कंपलेटली रा निकल सके वह क्या है रेफनल नंबर है वर्गमूल या घंदमूल दोनो हो सकता है जैसे देखो अगर यहां पर हम यह लगा दें मालों यहां पर घंदमूल का चिन लगा है और यह सौ अब देखो यह ए रेफनल नंबर है क्या है यह ए रेफनल नंबर है क्योंकि यह घंदमूल का चिन है बच्चा घंदमूल और वर्गमूल के चिन में अंतर जान इसका जो घनमूल है एक पूर्ड संक्यान नहीं आएगी बतलब जो भी आएगा दसमलों में आएगा बड़ा लंबा चांड़ा यह क्या है यह बच्चा इरेफिनल नंबर है है यह डज नाट इक्वाल पानफ क्यों ये पानफ क्यों के बरावर नहीं है यह भी पान क्योंकि बराबर नहीं है लेकिन इसका हंड्रेड का निकालेंगे अगर वर्गमूल तो दस आएगा और टैन को हम लिख सकते हैं टैन अपान वन एंड इक्वल पी अपान क्यूब कि इस कारण से क्या है रेशनल नंबर है यह क्या है इनकी कहानी बहुत बड़ी है पसमा इक अच्छा नौ में इतना ही पढ़ाओंगा क्योंकि इससे ज्यादा तुम हजमनी कर पाओगे हम कोई चीज हजमनी होता तो क्या होता जानतो ऊपर नीचे से निकल जाता है तो निकलने न पाया इसलिए मैं इतना ही पढ़ाओंगा इसमें चलो आगे तो आप सोच रहां के बीच-बीच में काहिए बोलते रहते हैं एक कुछ बच्चे इसमें सोने लगते हैं उनको सिर् देखो तो यह हो गया आप समझ गए तो बच्चों आप लोग यह बताओ इसमें कौन-कौन किताब लिया है वुक लिये हो कि नहीं तुम लोग वकुत गर्मी हो रही एकदम छपड़ फार इतना समझ लो पिना ऐसी के यहां जिन्दगी मुस्किल है कि मतलब खड़े खड़े पिकल जाएंगे पानी पीए एक वोतल सम निकल गया पतीन हमें हमें अटेशों कई फिर चिल्ड्रेन टीचर बहुत अच्छा गुरुजी बेरी गुड राम राम चलिए तो अब हम लोग क्या करेंगे यहां पर समझेए यह सब आप लोग लिख लो थोड़ा सा में पानी मंगा लेता हूं कोई जाना नहीं पानी मंगा लेता हूं बस फिर उसके बाद आके बढ़ ओके आरा समझ में रगुबीर जी देखो आप सभी पहले बुक खोलो चलो फटा फट किताब खोलो और जिनके पास किताब नहीं है ना बच्चा किताब ले लो NCRT वाली NCRT ले लो लल्लू पंजू परकासन से ना बोलना कि हमें ये परकासन लिये हैं फलाने के लिए हैं फलाने की धमाके के लिए हैंip जो मेन NCRT होती है वो किताब ले के आओ NCRT जो वुक होती मेन उसमें देखोगे न तो सिले बस वही है जो तुम्हारे PR बॉर्ड, UP कि पढ़ेगा पाइला कोई पढ़ेगा देखो बच्चों किताब में आजाओ किताब में आजाओ बही समझो एक्सरसाइज वन पॉइंट वन चाहिए बहुत महांगी है पूरा इक्सरसाइज नहीं लिखेंगे इतना इस लिखेंगे बस कुछन नंबर पहला कुछ भी गेम्स सर मेरा नेट खतम अच्चा तुम जाओ जाओ पानी पीके सो जाओ चलो कि अगया कि सबसे पहला जो है बच्चो मैंने इंट्रोडं सन बता दिया अब इसमें है कि क्या सूनने एक परमिय संख्या है बताओ अभी अभी मैं पढ़ा रहा था तना तुम हाँ या नहीं वोलो हाँ या नहीं यह फाइस्ट पॉइस्टन है क्या सुनने एक परमिय संख्या है इसका आंसर बोलोगे यस यस इसका आंसर क्या लिख होगे यस हाँ जीरो इजट रेशनल नंबर विकाजबी कैन राइट या इस परजेंट और जो भी इंगलीज में आप लोग लिख लोगे सी बेसी वाले जीरो इक्वल पी अपान क्यूंकि हम जीरो को लिख सकते हैं बच्चों जीरो अपान वन इक्वल कि दिमांग में भर गया होगा कि गुरुजी तो बताए रहा कि जीरो होगे न करें कहीं नीचे नहीं कर सकते हो लेकिन सूनने ऊपर हो सकता है नीचे नहीं रेशमी कुमारी आरा समझ में आ रहा ना फटापट छाप लो जुद्धि इतने भी नए बच्चे जूड़े है चैनल सब्सक्राइब नहीं करें सब्सक्राइब कर लो तुरंट जबती से दिल्कुल फ्री क्लास चलेगी यूटूब पे पैनल तुरन सब्सक्राइब करो फटा फट देर ना करो और सेशन को लाइक करो और कोई लाइक करो तब आगे बताएंगे जबती करो बहुत मेहनत कर रहे हैं बहुत गर्मी हो रही एक दम छपड़ फार उपर से पीरें सब निकल जा रहा नीचे से पसीना में पसीना बहुत तेज हो रहा है प्रिति सिंग अपने भी आपको भी लाइब पे बुला लिये हैं बहुत अच्छा की हो तुम तो कमाल की हो चलो अच्छी बात है तुम लोग भी बुला लो नाइंत में वह तुम पढ़ाई चाहे ना जानो लेकिन भी आप जरूर जानो पर नंबर सिस्टम तो ना समझ में आओगा तुम परमिय संख्या यह हो गया इसका अंसर हां आगे कह रहा था कि क्या इसे आप पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं जहां पी और क्यू पुडांख है और क्यू डजनाट इकपल जीरो यह हो गया ठीक है पहला कुश्चन हो गया दूसरा एक बहुत ही फेवरिट चलो अगला कुश्चन लिखो दूसरा जो किताब नहीं लिए हैं बच्चा NCRT की बुक ले लो ठीक हैं समझ रहो कि नहीं तो अगला समझो बहुत ही प्यार से समझो और हां कमेंट के पीछे ना पढ़ा करो क्योंकि हम कभी कभी किसी का कमेंट नहीं पढ़ते हैं समझ रहो होना हम हर दिन सब का नामी नहीं पुकारेंगे में कुमेंट के चक्कर में नपढ़ा करो अगला क्विशंस समझो इसको पहले लीपने दो कर दो को समझो है यह यह बता मुझे कि किनि दो परमिय संख्याओं की बीच Нकिनी परमिय आई हो सकती हैं बताओ क्विश्चन दूसरा तीन और चार के बीच छे पर्मिय संख्या है कितनी छे पर्मिय संख्या यह बताना है बच्चों तीन और चार के बीच में छे पर्मिय संख्या आपको बताना है तो आपको मैं एक चीज बता दूँ यहाँ पर समझो आरती रोवाजी पढ़ो जिनको जल्दी थी वो चले गए कहां उपर इसलिए दिरे-दिरे पढ़ो जल्दी ना करो चलो यह जान लो कि किन ही भी दो पर्मिय संख्या के बीज में अनंत पर्मिय संख्या होती है कितनी होती है याद रखना कभी नहीं भूलना कुल बिंदर कौर बहुत अच्छे बेरी गुड आप तो एक फैबरिट इस्टूडेंट है और शी और याद सब्सक्राइब करी लोगनोष अधिन tension सब्सक्राइब ऐस्गातिEM और तो सब्सक्राइब रहे तो लोग को मिलेगी पीजिए नफेज के जबादि वास्तों सभ्ण देखो 3 और 4 के बीच में अनंत पर्मिय संख्या है जिस लोग कहेंगे मस्टरवा गलत पढ़ा वता है 3 और 4 के बीच में तो कुछ होवे नहीं कर तो मेरे गुरुजी पढ़ाये रहे अब एकर बीच में अनंत संख्या कहा खिला के ठूँस दो गए देखो अब अगर इनसे हम कहें कि बच्चा तीन और दस के बीच में कितनी संख्या है यह कहेंगे हाँ आप सही बोल रहा है तीन और दस के बीच में चार पांच छे साथ आठ नो छे संख्या होगी यह कहेंगे इसके बीच में छा संख्या होगी हां तुम्हारी बात सही है इसके बीच में छे क्या होगा इसके बीच में छे पूर्ड संख्या होंगी है कि क्या होंगी पूर्ड संख्या होंगी होल नंबर होंगी छे इनके बीच में कोई भी होल नंबर नहीं है कोई भी पूर्ड संख्या तो नहीं लेकिन पर्मिय संख्या है विकाज पर्मिय संख्या पूर्ड संख्या से अलग है मज़ा आ रही न बहुत मज़ा आएगी बस पढ़ते रहो कि इतनी मज़ा क्यों आ रही क्योंकि चैप्टर बहुत आसान है अभी नौवा चैप्टर पढ़ा रहे थे न चतुर्बूजवाला उसमें पचीछ लोग पढ़ रहे थे क्योंकि उसमें खोबड़ी नाच रहा था आसान चैप्टर पढ़ाएंगे तभी बढ़ेगी मुझे मालूम है जहां मैं इस्टेंडर पढ़ाने लगा चैप्टर आठ नो के उपर गए तहां तुम सब लोग निकल लोगे तुम्हीं पढ़ना ही नहीं है चलो देखो आगे तो अब हम बात करते हैं में कुईस्चन प के बीच में अनंत पर्मिय संख्या होती है कितनी होती है अनंत होती है तो यहां पर इस तरह के सवाल का तरीका जान लो दो तरीका होता है मैं दोनों मेथड बताऊंगा दोनों सुन लो पहला एक तरीका होता है कि किनी भी दो पर्मिय संख्याओं के बीच में पर्मिय संख्या निकालने के लिए यह सूत्र लगाओगे सूत्र होता है A plus B upon 2 लेकिन यह सूत्र आप हर जगा नहीं लगाओगे मैं बता रहा हूँ कहा लगाओगे समझो उस पातिवारी चैनल सब्सक्राइब कर लिजिए पढ़िए सभी बच्चे चैनल सब्सक्राइब कर लो तुरंट देर ना करो जिनको भी पढ़ाई करना है ठीक है तुरंट सब्सक्राइब कर लो भाई या बाबू तभी मज़ा आएगी नहीं तुरंट कर लो फटा कुछ भी गेम्स पढ़ लियो तो तुम निकल लो ना निकल लो जाओ कहीं देखो कि समझो कुछ देखो समझो कि क्या बोल रहे था इसमें हम तीन और चार के बीच में परमिय संख्या निकालने के लिए सूत्र लगाओगे तो बच्चों जहां पर ए मतलब पहली संख्या यानि तीन भी मतलब दूसरी संख्या ये दो इनके बीच की जो पहली संख्या आ जाएगी क्या हो जाएगी साथ बटा दो क्या हो जाएगी बच्चों साथ बटा दो पोजिशन हम नीचे लिख लेता हूँ इसका हल जो है में यहां पर समझो समझते चलो मैं सारा तरीका बताऊंगा देखो यहां पर तो तीन और चार इसके बीच में हमें क्या निकालना था तो बच्चों पहली पर्मिय संख्या कितनी हो गई हमारी सभी बताओ कितना आया ते बना पांटू कितना आया ते बना पांटू है न चलो आगे देखो समझो यह हो गया पहला अब एक तो निकल गया अब हम दूसरा रेशनल नंबर निकालेंगे फिर यही सूत्र लगाएंगे लेकिन इस तरह से थोड़ा टाइम ज्यादा लगेगा यह मैं अभी पहला तरीका बता रहा हूं अभी एक और तरीका बताऊंगा ठीक है यह पहला तरीका है तुम समझते है चलो बस फिल्कुल टेंसन मत लेना चलो तो बच्चों इसमें अगली पर्मिय संख्या कितनी निकालोगे क्योंकि हमें छे निकालना है तो अब इसको ए मान लो और इसको भी मान लो तो बच्चा यह हो जाएगा तीन धन यह साथ बटा दो नीचे दो इसको हल करो इस तरह से आप एक एक पर्मिय संख्या निकालोग एक एक निकालोगे और बढ़ता जाएगा यह बताओ दिख तो रहा है ना पूरा थोड़ा फार जूम कर दूं क्या वैसे क्लियर दिख रहा होगा थोड़ा और बढ़ा कर देता हूं चलो लगे हाथ थोड़ा और बढ़ा हो जाए का है को दिकत सब्सक्राइब । समझो इनको जोड़ो थो बच्चों इन्हें आम जोड लेंगे 2 यह वाजएगा 6 रहे और 6 किडिना हो गया सब्सक्राइब देरा वन बता दो और बता यह दो और वेंटा एक आ इनल में और 30owym छाहा कितना हो जाएगा कोई बताया 13 upon 4 तो बच्चों अभी हमें कितनी पर्मिय संख्या मिली अभी हमें सिर्फ दो पर्मिय संख्या मिली इस तरह से हम लगाएंगे तो हमें थोड़ा टाइम जादा लगेगा इस तरह से आप सारा निकाल लो समझी गए ना बच्चों तो एक बार आप क्या करोगे फिर आप अब इसको ए मान लो इसको भी मान लो फिर एक बार तुम इसको ए मान लो और इसको भी मान लो एक बार इसको ए मान लो इसको इसको वाले को भी मान लो ऐसे ऐसे करके छे पर्मिय संख्या निकाल लोगे बोलो निकाल लो गेना तो चलो में दूसरा तारीका बताता हूँ अब दूसरा तरीका समझें नहीं समझो हुआ मैं क्या करते हैं बच्चों थोड़ा सा समझो कैंझा हुआ सुकंध कर दिया है तुम देखे कितना देखा और मस वह तो भवह क्या कोई जानता है सिकेंड में इसका क्या होगा जानते हो कि नहीं देखो उसमें क्या करते हैं बच्चों उसमें थोक रेट में निकलता है यह फुट कर था यह फुट कर था उसमें थोक में निकलता है किसमें थोक में देखो थोक में कैसे निकलता वो भी समझे लो इसमें क्या करते हैं दोनों संख्याओं को पहले लेते हैं उनको सामने रखते हैं देखते हैं उनको जैसे पहली संख्या क्या है तीन, दूसरी संख्या कितना है? चार तो इनको मैंने ले ली, आप समझो दिख तो रहना आपको की कम दिख रहा है, तही दिख रहा है न बच्चो देखो तो इनको सबसे पहले हम भिन्न के रूप में लिखेंगे तीन बटा एक, इन्हें चार बटा एक, इनके हर बराबर हैं, अब इन्हें हम सोचो कि अगर दो से गुड़ा कर दें, तो ये छे हो जाएगा, ये आठ हो जाएगा, कुछ जादा खासा फरक नहीं पड़ेगा, अगर और 24 के बीच में मुझे ने लगता 6 संख्या होगी, क्यों होगी, 21, 21, 22, 23, 25 होगी, तो हमें जितनी संख्या निकालनी है बच्चों, उससे एक अधिक करके क्या करेंगे, गुड़ा करेंगे, समझ में आया ना, सवरभ मौर्या बच्चा चलती है, कितने गंटे, एक ही तो हम इसमें उपर नीचे 7 से गुड़ा करेंगे, अभी तक हम ट्राइ कर रहे थे कि किस से करेंगे, तो बच्चों यह हो जाएगा 21, और यह हो जाएगा 7, और यह हो जाएगा 28, यह हो जाएगा, उपर नीचे किस से गुड़ा करना है, 7 से करना बबू, 7, तो हमारी जो प संख्या निखनी है तो हम चलो लिख सकते हैं ना तुम लिखो आता हाँ अब हम 21 बटा साथ और 28 बटा साथ के बीच छे पर में संख्या निकालेंगे ठीक है कि अधिक है सब ठीक है तो बच्चों यह हमने लिख लिए संख्या होंगी कुछ इस तरह से होगी पहला 22 बटा साथ गैस बटा साथ ग्यूभी बटा साथ रगला तो 25 बटा साथ और 26 बटा साथ कि इतना हो गया पांच न और यह 27 बटा साथ समझ गए ना कि तभी समझ गए यह क्या हो जाएगा 27 बटा साथ यह इतनी क्या हो गई आपकी इन दोनों के बीच में पर्मिय संख्याएं हो गई तो यह था आपका तरीका समझ गए ना प्यारे बाचों समझ गए कि नहीं चलो इसको तुम्हे आ और दिखा देता नहीं जाओगे ना चलो इस्क्रीन पे चलो दिखाता हूं इस कुईस्टन को मैं और अच्छे से इक्स्पेलेन करके तुम्हें दिखाता हूं थोड़ा सा रुख जाओ देखो अब इस तरह के जितने भी कुईस्टन है मैं उन्स सब को तुम्हें करवा दे रहा हूं लो आ एकठा ले लो थोड़ा सा रूखो दो सीकेंड रुखो बाई आ रुक जाओं भाब भूआि रुक जा rez humid अ ह्टौड़ा सा रुक जाओं थोड़ा सा रुक जाओं अ लद ropri जैसे कि आपको पता यूटूब पर पीवियर स्टडी में धाई लाग बच्चे जुड़े हैं तो उसमें से नाइन्थ और टेंथ हैं और एट जो भी बच्चे अभी स्कूल लाइफ में हैं उनके ये कुश्चन बहुत सारे होते हैं पराया कंपटीशन में भी आते हैं लेकि किसव कर दोज्राइब हों के बीच में प्रीमिय संख्या निकालनी हो तो काईसे निई कालेंगे बच्चोन सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि किनीए ऑब ही एक छोटी सी बात अगर हम आपको बताएं तो एक और दो के बीच में तुम लाखों परमीर संख्या निकाल सकते हो लेकिन वो कैसे कलास को पूरा इंडे तक देखना सब समझ में आएगा पहले हम इस कोईश्चन की बात करें जो इसक्रीन पे है उसके बाद फिर और ज्यादा डीटियल में जाएंगे देखिए साथियों जब दो भिन दी गई हो इस तरह से उनके बीच में हमें परमिय संख्याय निकालनी हो तो सबसे पहले हम इनको प्यार फे ऐसे लिख लेते हैं यह आपका फर्स्ट फ्रेक्शन हो गया दूसरा फ्रेक्शन नीचे लिख लेते हैं सबसे पहले हम देखेंगे इनके दोनों के हर अलग अलग हैं हर बराबर नहीं है मतलब डेनोमेनेटर को पहले इक्वल करेंगे इक्वल करने के लिए क्या करते हैं बच्चों जो दूसरी भिन है उसका जो हर है मतलब नीचे की गिंती उससे पहली भिन में ऊपर और नीचे तैसलों में गुड़ा करते हैं ठीक है ये परकिरिया सब से पहले करते है तो यह माइनस 4 बटा यह हो जाएगा 10 इतना सबको समझ में आया उसके बाद क्या करेंगे पहली भण्यक जो हर है यानि जैसे देखो जब आप नहीं पैदा हुए थे, तो लोग आपके पापा को जानते थे संख्या निकालनी है तो भाई साहब आप ये दस वस तो छोड़ दो अगर तुम माइनस चार और पांच के बीच में दस पर संख्यान जा दो ध्यान से देखो पहले अभी जाना नहीं कहीं ठीक है जाना नहीं पहले समझ लो पूरी बात अच्छे से कभी नहीं बूलोगे अगर ये बाहर चले जा रहे हैं हां यहां तक ठीक है तो इनके बीच में परिम्य संख्यान कितनी हो सकती जरह ध्यान से देखो संख्या रेखा आप लोग पढ़े हो माइनस चार इधर माइनस तीन माइनस दो माइनस एक और फिर यहां आके जीरो और वन टू थ्री और फॉ तो क्या यह दस परिम्य संख्या इसके बीच में पहले गीनो हैं एक डो तीन चार पान छे साथ आठ जीरो को भी मिला लिया तब वी क्या भुआ हुआ दस नहीं हुआ यानि की इनके दोनों के बीच में इतनी परिम्य संख्या नहीं हो सकती कि 10 हो जाए क्योंकि हमें 10 निका कुश्चन है और कोश्चन नमबर चौथा है तो वक्चे अधिकांस उत्तरमाला मिलाने की चक्कर में परिसान होते हैं कि एक तरीका होता है उत्तर सब में अलग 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 आता है यही एक लगाता है देखो पहले इसका थोड़ा गहराई से समझ लो भागना नहीं गहराई से इसका मतलब समझ लो एक्चुली इसका यह मतलब हुआ कि जैसे अगर मैं तुमसे पूछूं कि बच्चों एक और दस के बीच में कोई तीन संख्या लिखो तो एक और दस के बीच में मैंन इसलब आठ और नौ यह भी होगा तो भाईया यह प्रिया का भी तो सही रहूल का भी तो शही है ना उसमें एक कोई दूफरा टपक पड़ा हो कह रहा नहीं गुरू जी इसके बीच में तो भाई चार भी होगा पांच भी होगा साथ भी होगा तो बताओ क्या किसी का गलत ह इसमें से हां तीन लोगों ने तीन तरह बताया क्या किसी का गलत है सबका सही है ना एक और दस के बीच में यह सारे गिंती हैं कि नहीं है ना तो यह तीन तीनों सही है ना लेकिन अब आपके बुक में मालों यह वाला दिया है तो कहोगे ही दूइनों तो गलत है तो गलत न चलो फिलहाल अब हम कुश्चन पर चलते हैं तो बच्चों देखो जैसे यह आपका जो मिल गया माइनस चार बटा पाँच यह जो भी मिला है इसका अब हम करेंगे क्या हमें क्या करना है हमें निकालना दस परम्य संख्या अगर आप देखो तो इसमें थोड़ा सा ही क्या है गयव है थोड़ा सा गयव का मतलब समझ रहू बाई, आठ परम्य संख्या हैं दोनों के बीच में निकल रही हमें दस ही निकालना है एक method तो हम ये पढ़ते हैं कि जितनी परमिय संख्या निकालनी हो उससे एक अधिक करके गुड़ा कर देते हैं जैसे हमें 10 परमिय संख्या निकालनी है तो हम क्या करें इसमें मतलब 11 से गुड़ा कर दें लेकिन हम 11 से गुड़ा नहीं करेंगे क्योंकि ऐसा करेंगे तो आपकी किताब का उत्तरमाला नहीं मिलेगा आपकी किताब का जो उत्तरमाला है इस अधार पर मिलेगा कैसे देखो समझो इसमें आप दो से सिर्फ गुड़ा करो बस सिर्फ और सिर्फ दो से गुड़ा करो उपर नीचे दोनों में ठीक हैं? दो से, एक बाद ध्यान देना, चाहे जिस भी घिंती से इसमें गुड़ा कर सकते हो लेकिन उसी से भाग भी करना, और जिस से पहले में करना उतने से ही दूसरे में भी करना, यह कर सकते हो इसमें कोई रोंक नोक नहीं है, तो बच्चो इस तरह से आपका यह बन जा है इसके बीच में 10 से ज्यादा भी लिख सकते हो देखो कैसे इनको अगर हम यहां लिख दें यह माइनस 8 बटा 20 और इनको यहां पे लाके लिख दो 10 बटा 20 हमें इनके बीच की फरमिय संख्या निकालनी है ठीक है कोई दिक्कत नहीं अब मुझे यह बताओ संख्या ड्रेखा पड़े और नहीं पड़े हो तो कमेंट करके बताना संख्या वाला वीडियो आपको मिल जाएगा वैसे लेको तो डिस्क्रेप्शन में बहुत सारे वीडियो के लिंक मिल जाएंगे तो देखो बच्चों यह होगा ना ऐसे बढ़ते जाओं हमें कितना निकालना दस अभी हम देखो एक दो तीन चार पांच लिख दिये हैं चुकि यह इसको तो गिनेंगे नहीं इसके बीच में निकालना है पांच हो गया ना तुम इधर से भी निकालना यार यह ल होगा ना लेकिन हमें तो सिर्फ दस निकालना था एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ हो गया ना एक ठीया ओर लिख लो ना इसके बीच में यह यह नहीं जगा यह लिख लो यह लेकिन आप थोड़ा दूर दूर लिखना जिससे इसके बीच में इस पेस रहे और देता हूं इसके बीच में एक लिख लेना पांच बटाबीस ठीक है ठीक ना बच्छों पांच बटाबीस समझ में आ गया ना तो इस तरह से करते हैं जो आपका उत्तरमाला मिलता है तो आपको यह कलास कैसी लगी कमेंट करके बताना और हाँ भाग के नहीं जाना भी बहु क्या अगर तुमसे कोई कहे कि इसके बीच की कोई तीन पर मिय संख्या लिखो बताओ जल्दी जड़ से कमेंट करके बताओ इन दोनों के बीच की कोई तीन पर मिय संख्या लिखो देखो बता लोगे की नहीं सभी बता लोगे ना बच्चे बता लोगे ना कोई भी तीन पर कोई भी परकार का टेंसन मतले ना अगर कोई भी कहीं भी तुमको कन्फ्यूजन होगी तो कमेंट करके बता देना नीचे देखो पूरा दिख रहा फुल ना आप कोई दिक्कत नहीं नंबर उंबर हट गया न ठीक है तो बच्चों इस कलास को यहीं पेंड करते हैं अगर कोई भी आपका डाउट है तो आप कमेंट करके बताना लेकिन एक क्वेश्चन लिख लो तुम करना उसको हां चलो क्वेश्चन लिखो एक बटा दो वा एक बटा तीन के बीच के बीच पांच पर्मिय संख्या बताओ इसको हर कोई बच्चा करेगा घर से ठीक है कर लोगे ना कोई दिक्कत नहीं ना हर कोई करेगा इसको करना जरू ठीक है एक और लिख लो तीन वा पांच के बीच में नौ पर्मिय संख्या यह दोनों होमवर्क हैं तुम्हारा सब लोग करना और पिर लाकर कैसी में कमेंट करना अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब कर लो दुबारा चैनल ना मिलेगा यूटूब पर खोजोगे फिर भूल जाओगे नंबर स्क्रीन पर देखो अभी तक दिख रहा था वीडियो थोड़ा सा पीछे करो नंबर स्क्रीन पर नीचे चल रहा था नोट कर लेना कोई दिक्कत होगी तो संपर्क क करना और बने रहना हमारे साथ बहुत-बहुत धन्यमाद आपको क्लास देखने के लिए दोस्तों में सेयर कर देना जिससे कि हर कोई पढ़ सके जितने ज्यादा बच्चे पढ़ेंगे उतनी ज्यादा क्लास यूटूब पे चलाएंगे बिल्कुल फ्री ठीक है लेकिन सारे कमेंट आते हैं कि सर मेरा सवाल बताईए आप मेरा सवाल क्यों नहीं बताते हैं कि कौन सी दुस्मनी है हमसे तो भाई आहो बाबू हो आपसे कोई दुस्मनी नहीं है चलिए आपके सवाल हम लेकर के आगए हैं देखिए इस तरह से बच्चे बहुत सारे कमेंट सामरे नीचे भी आपको इस तरह से बहुत सारे कुश्चन मिल जाएंगे तो बहुत सारे कमेंट्स बच्चों की आते हमारे पास में और हम उसे क्या करते हैं को चलिए फिर आपको सवाल पर लेकर चलते हैं कोईश्चन आपके सामने इस्क्रीन पर आ चुका है कह रहा है कि एक बटा दो वा एक बटा तीम के बीच में दो परिमिय संख्या निकालिए यह क्या करना है आपको हल करके निकालना है बहुत ही आसान है सिंपल सा है देखो कैसे यहां पे जरा थोड़ा सा समझेने कि आप लो आपर नहीं है तो सर्व पर्थम हम इनके हर यानि की डेनोमिनेटर को इकवल करते हैं तो जो सिकेंड फ्रेक्शन है उसका हर दो है न तो उसका दो लेकर के क्या करेंगे मतलब उसका जो हर रहेगा उससे उपर वाली में उपर नीचे गुड़ा करेंगे तो इस तरह से हमार बराबर हो जाते हैं अब देखो तो 6-6 है अब एक मिनट आप यहां पर सोचो कि दो परमिय संख्या में निकालनी है तो यह बताओ भाईया बाबू कि दो बटा छे और तीन बटा छे यानि कहने का मतलब मोटा मोटा यह समझो आप कि दो और तीन क्या इनके बीच में दो सं संख्या हैं बहुत सारी हैं अगर परमिय संख्या की बात करें तो अनंत है लाको करोडों हैं लेकिन कैसे जड़ा देखो एक तो यह तरीका है किनके बीच में आप 2.1 2.2 2.3 2.4 ऐसे लिख सकते हो तब भी केवल 9 संख्या ही लिख पाओगे अनंत संख्या तो नहीं लिख संख्या होगे लेकिन इसका दूसरा जो मैं थेड़ है वो मैं आपको दिखाने जा रहा हूं देखिए आपने पढ़ा होगा समतुल्य बिन अगर नहीं पढ़ा तो कमेंट करके बता देना मैं आपको बता दूंगा कि वाटीज इक्वालियंट फ्रेक्शन उसमें यह यह नहीं एक ही है सोगल दोरपे अगर इसमें तीन से गुड़ा करें तो यह 3 2 6 और यह तें दरिक करNow श्य और 9 के बीच मैं क्या दो संख्या है। तो क्या करोगे इसमें उपर नीचे आप 3 से गुड़ा करोगे तो बाबु आपका यह नौ मिल जाएगा यह आपका दो त्या इच्छा और यह आठारा मिल जाएगा इस तरह से आपको क्या करना है आपको छे बटा नो बटा थारा के बीच में दो परमी संख्या firm करनी है ठीक है त्या चलो अब लिखो आता है नीचे लिख लेएगो नखे रहा वा नयौब डाट थारा के विच दो पर मिल इस संख्या इस परकारे इतना लिखने के बाद 2 लिखना जो मैं लिख रहा हूं यह बीच में जगा छोड़के 6 बटा 18 और 9 बटा 18 इसको बाद में लिखना तो भाई आहो इनके बीच में आप 7 बटा 18 लिख सकते हो 8 बटा 18 लिख सकते हो यह सिंपल तवर पे हमें दो ही संख्या निकालनी थी इसलिए मैंने इसमें तीन से गुड़ा किया एक चीज़ा और समझ होंगा नहीं नाम अभी नहीं मैं अभी नहीं पढ़ने बाला हुँ जल्दी कमेंट करके बता Against Mackie आया समझ में बोलो अगर आया तो यह साय नहीं आया तो नहीं जलसे लिखना न गप्वेट गप्भान यह वोस्ले यह कई बिल्कूल वेरी गूड तो जल्दी से नीचे आपके वीडियो के ऐसे रेट कलर में सब्सक्राइब लिखा उस पर टच करके सब्सक्राइब करें बगल में ऐसे घंटी का निसान आएगा उस पर भी क्लिक करना और उपर आल नोटिफिकेशन पर सिलेक्ट करना जिससे कि आपको सारी फ्री की कलाश मिल सकें और आप भी ढईला की तीन लाख बच्चों की फैMLिमें सामिल हो सकें चलिये अब हम देखते हैं कि अगर इनके बीच में हमें और संख्याएлекन निकालनी हो हो मतलब 10 निकालनी हो तब हम कैसे करेंगे जर्ण फ्रतेशिक से भी अगर हम देखें इन स्वेस से सटोई अगर में इनको चार से गुड़ा करते सो चो तब सब जी अगर हैं ऐनको 14 क्या जाता तो आठ और बारा के बिच奏स संख्या होगी नहीं अगर टस बढूरा करों ऐब किlier 20 हो जाएगा यह 30 हो जाएगा 20 और 13 के बीच में भी दस संख्या नहीं है 20 और 30 के बीच में दस संख्या नहीं है गिनके देख लो अगर 20 को भी छोड़ दोगे 30 को भी छोड़ दोगे तो दस संख्या नहीं होगी सिर्फ नौ संख्या होगी यानि यहां पर यह हमें मिल रहा है वो क्या मिल रहा है जो हमारे हर बराबर वाली भ देखना सब कुछ उसी में नहीं मिटाना हां हर तो बराबर करेंगे अब देखो अगर इस तरह से कहीं कंडिशन बनती है जिनके बीच में परयाब तो संख्याएं नहीं मिल पाती है जैसे अभी अभी आपने देखा उसमें मैंने चाट से गुड़ा कर दो लेकिन आपके न certified वेले जो है ना इनका आंसर मैच नहीं खा ता अगर यह तरीका करते हो सभी सवाल में तब इनका आंसर हर एक सवाल में नहीं मैच खाता उसमें जिस में कम से गुड़ा करने पे काम चल जाएं जैसे अभी मैंने आपको करवाया था पिछला वीडियो आप देख लेना उसमें ऐसा ही बना था सन्योग डिस्क्रप्शन में लिंक दी गई आप उसे जरूर देखना इनमें उपर नीचे क्या करेंगे प्यारे साथियों 11 से गुड़ा करेंगे बाबू इनको 11 से गुड़ा जब तुम करोगे तो क्या हो जाएगा यह 11 दुना 22 हो जाएगा और यह हो जाएगा 66 और यह 11 33 और यह 66 इस तरह से आप देखो अब लिखो अताह एक बटा तीन हुआ एक बटा दो के बीच में दस परमिय संख्याएं इस परकार हैं लिखने के बाद में आप नीचे वाला यह लिखो जो मैंने लिखा इनके बीच में दस संख्याएं आप बड़े ही प्यार से लिख सकतो भाई साहब यह देखो बाबू यह यह देखो 23 बटा 66 एक हो गई 24 बटा 66 यह दो यह देखो तीन देखते जाओ बस चार यह पांच यह छे यह साद यह आठ यह नौ और यह 32 बटा 66 कितना हो गया दस बोलो हो गया कि नहीं इस तरह से आपने 10 संख्याएं निकाल लिया अगर किसी को कोई भी डाउट है आपके दिल में कोई परकार का कंफ्यूजन है तो आप जरूर बताओ मुझे कमेंट करके जितने भी बच्चे कमेंट करते हैं जो चैनल सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक करके क करने का मतलब उपर वाला उठा वाला निफान दबाना है ठीक है उनके सारे सवालों का जबाब दिया जाता है